हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे बस थोड़ी सी बात करना चाहती हूँ कि देखिए, मेरे चैनल पे, मेरी वीडियोस पे काफ़ी ज़्यादा ये कमेंट्स आते हैं कि मैम आपका जो वीडियो होता है ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, लेकिन थोड़ा सा लंबा होता है, तो आप थोड़ा सा इसे शॉर्ट में बनाइए। तो मैं आपसे एक बात पूछना चाहती हूँ कि आप मेरा कोई भी वीडियो देखते हो, आपको मेरा जो वीडियो है शॉर्ट में और एकदम आधी अधूरी जानकारी के साथ देखना पसंद है या फिर पूरी जानकारी के साथ, बस दो से तीन मिनट के लिए थोड़ा सा लंबा ज़रूर हो जाता है, लेकिन मैं आपको पूरी तरीके से जो भी आपको मतलब जिस टॉपिक पर मेरी वीडियो है उस टॉपिक पर आपको पूरी तरीके से सब कुछ मैं बहुत ही अच्छे से समझा देती हूँ। तो आपको सब कुछ समझ में आना ज़रूरी है या फिर आधी अधूरी जानकारी और शॉर्ट में वीडियो देखना पसंद है, इसका जवाब आप मुझे ज़रूर देना, ठीक है ना। तो देखिए, मैं जब मैं किसी भी टॉपिक पर कोई भी वीडियो बनाती हूँ ना, तो मेरी पूरी कोशिश ये होती है कि मैं आपको उसके बारे में पूरी तरीके से समझा दूँ और इसलिए मेरा जो वीडियो है थोड़ा सा लंबा हो जाता है। तो चलिए अब बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ। तो देखिए, आज मैं आपको बताने वाली हूँ एकदम नेचुरल, जिसका आपकी स्किन पर कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा, आपकी जो स्किन है बिल्कुल भी काली नहीं पड़ेगी, नेचुरल तरीके से ग्लो करेगी। यानी कि आज मैं आपको कोई पैक तो नहीं बता रही, आज मैं आपको बताऊंगी बहुत ही अच्छी चीज़ जिसकी आपको डेली ज़रूरत पड़ेगी। यानी कि आज मैं बात करने वाली हूँ, जब आप अपना मेकअप करते हो, दिन में आप अपना मेकअप करके रखते हो, लेकिन नाइट में हम क्या करते हैं, हम अपने मेकअप को अच्छे से रिमूव करके सोते हैं और सोना भी चाहिए। आज मैं आपके साथ एकदम नेचुरल makeup remover शेयर कर रही हूँ। इसे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। जब आप इसे अपने चेहरे पे लगा के अपना मेकअप साफ करोगे तो आपका जो मेकअप है बहुत ही आसान तरीके से साफ हो जाएगा। दूसरा ये है, इसे लगाने से आपकी स्किन पर कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा। तो चलिए सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि इसे आपको किस तरीके से तैयार करना है।
इसे बनाने के लिए सबसे पहले आपको ज़रूरत पड़ेगी एक बॉल की, तो मैंने यहाँ पे ले लिया। इसमें एक चम्मच भर के मैं डालूंगी aloevera jail. जो मैंने aloevera jail लिया है ये आपको किसी भी जर्नल स्टोर पे, मेडिकल शॉप पे या फिर कॉस्मेटिक शॉप पे आसानी से मिल जाएगा। आपको नहीं भी मिले तो आप इसे ऑनलाइन मंगा सकते हो। तो मैंने एक चम्मच भर के लिया है। इसकी क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो कि आपको ये कितना बनाना है। तो मैं यहाँ पे जो बना रही हूँ कम से कम बीस से पच्चीस दिन के लिए बना रही हूँ। बीस से पच्चीस दिन ये आराम से चल जाता है। अब आपको दूसरा इसमें डालना है virgin coconut oil, और यहाँ पे मैंने पतंजलि का लिया है, तो ये आपको किसी भी पतंजलि स्टोर पे आसानी से मिल जाएगा। नहीं भी मिले तो आपको ऑनलाइन मिल जाएगा, आप इसे ऑनलाइन मंगा सकते हो।
और अगर आपकी स्किन को ये सूट नहीं करता तो इसकी जगह जो भी ऑयल आपकी स्किन को सूट करता है आप वो इसमें डाल सकते हो। तीसरा आपको लेना है Gulab Jal. जो मैंने यहाँ पे Gulab Jal लिया है इसकी क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर लेना, क्योंकि इसमें Gulab Jal ही हमें थोड़ा सा ज़्यादा डालना है। हमें इसे एकदम पतला घोल बनाना है। और जैसे कि हम पैक बनाते हैं ना अपने चेहरे पे लगाने के लिए, वो होता है थोड़ा सा गाढ़ा, क्योंकि हमें उसे चेहरे पे लगाना होता है और जिससे हमारे चेहरे पे अच्छे से टिका रहे। लेकिन ये ऐसा नहीं बनाना, ये हमें बनाना है जैसे कि पानी होता है, दूध होता है, मतलब इसकी कंसिस्टेंसी हमें इस हिसाब से रखनी है। इन सबको डालने के बाद Gulab Jal मैंने इसमें खूब सारा डाला है, क्योंकि जब तक मुझे जैसा हम बनाना चाहते हैं वैसा नहीं बन जाएगा तब तक मैं इसमें Gulab Jal अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर लूँगी। तो देखिए डालने के बाद अब आपको क्या करना है, इन सबको आपको अच्छे से मिलाना है, mix करना है। अगर आप चाहते हो तो इसे एक मिक्सी जार के अंदर, सॉरी मिक्सी जार के अंदर डाल के और इसे ग्राइंड कर सकते हो, तो उससे बहुत ही आसान तरीके से ये मिक्स हो जाता है। अगर इस तरीके से नहीं करना चाहते तो जो हम दही फेंटते हैं घर में, अंडा फेंटते हैं, उससे भी आप इसे ग्राइंड कर सकते हो, तो बहुत ही अच्छे से मतलब मिल जाता है। और इन सब का मतलब तीनों चीज़ों का आपस में मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब ये आपस में तीनों चीज़ें अच्छे से मिल जाएंगी तभी ये अपना अच्छे से काम करेंगी। तो देखिए मैंने इन तीनों को अच्छे से मिला लिया। अब आपको मिलाने के बाद क्या करना है, इसी में आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा और आप लोग यकीन मानिए एकदम नेचुरल है, कोई भी केमिकल नहीं डाला आप सभी के सामने। और आप सभी के सामने मैं अपना मेकअप भी रिमूव करके दिखाऊंगी, क्योंकि मैंने आज मेकअप भी किया हुआ है, तभी तो आप सबको पता चलेगा कि इससे मेकअप साफ़ हो रहा है कि नहीं हो रहा। अगर मैं मेकअप नहीं करूँगी और ऐसे ही स्किन पे आपको लगा के दिखाऊंगी तो आपको भी यकीन नहीं होगा, है ना। तो इसलिए तो देखिए इन सबको मैंने अच्छे से मिला दिया। मिलाने के बाद अब आपको क्या करना है, और इसकी कंसिस्टेंसी देखिए आपको कुछ ऐसी रखनी है, मिलने के बाद बहुत ही अच्छी, बहुत ही अच्छा बन जाता है। अब आपको एक ऐसी स्प्रे बोतल लेनी है, आपके पास कोई भी खाली स्प्रे बोतल पड़ी है, आपकी मतलब हेयर सीरम की पड़ी है, कैसी भी मतलब फेस सीरम की पड़ी है, तो उसे पहले आप अच्छे से साफ़ कर लें। तो मैंने भी इसे धो लिया है। धोने के बाद अब आपको क्या करना है, जो आपने makeup remover बनाया है इसे आपको इसके अंदर डालना है इस तरीके से। और आपको मैं ये और बता देती हूँ, इसे आपको फ्रिज में रखना होगा, क्योंकि वैसे तो हम ये सारी चीज़ें जैसे कि aloevera jail है, virgin coconut oil है, Gulab Jal है, इन सबको हम बाहर ही रखते हैं तो ख़राब नहीं होती। लेकिन क्या होता है जब हम इन सारी चीज़ों को आपस में मिला देते हैं ना तो ये जल्दी से ख़राब हो जाती है। तो इसलिए आप इसे फ्रिज में रखें या फिर आप इसे ज़्यादा दिन के लिए स्टोर ना करें। मतलब अगर आप एक हफ्ते के लिए बनाओगे ना तो एक हफ्ते आपका बाहर आराम से ये चल जाएगा, ख़राब भी नहीं होगा। तो डालने के बाद और अब आपको क्या करना है, जब आप अपना मेकअप अच्छे से साफ़ करें इससे, तो उससे पहले आपको इसे अच्छे से शेक करना होगा। तो मैंने कर लिया, अच्छे से हिला लें और देखिए इस तरीके से अपने चेहरे पे स्प्रे करें।
करने के बाद आपको क्या करना है, हल्के हाथों से अपने चेहरे की मसाज करनी है। और ये मसाज आपको क्यों करनी है मैं आपको बता देती हूँ, क्योंकि पहली बात तो ये है कि इसमें मैंने ऐसा कुछ भी नहीं डाला जिससे आपकी स्किन पर कोई भी साइड इफेक्ट हो। दूसरा ये है, अगर आप हल्के हाथों से मसाज करोगे तो जो आपका मेकअप है आपके चेहरे पे, और ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आपने हैवी मेकअप किया है तभी आप इसे साफ़ करें, आपका लाइट मेकअप भी है, क्योंकि नाइट में तो हर कोई दिन में कितना भी आप मेकअप करके रखो, लेकिन नाइट में मेकअप साफ़ करके ही सोते हैं और सोना भी चाहिए, आपको भी सोना चाहिए। अगर आप मेकअप साफ़ करके नहीं सोते हो, आप इसी तरीके से सो जाते हो, तो अपने चेहरे को अच्छे से क्लीन करके सोया करें। तो देखिए इस तरीके से आपको कम से कम 2 मिनट के लिए मसाज करनी है और ये मसाज आपको हल्के हाथों से करनी है, बहुत ज़्यादा दबाव आपको नहीं डालना है, क्योंकि जितना हल्का हाथ आप अपने चेहरे पे चलाओगे ना उतनी ही स्मूथ आपकी स्किन रहेगी और ज़्यादा टाइट रगड़ के ऐसा नहीं करना है। तो देखिए अब आपके सामने मेकअप, मेरा जो मेकअप है, क्योंकि मैंने आज मेकअप मस्कारा भी लगाया था तो वो भी निकल रहा है और तभी तो आपको पता चलेगा कि इससे मेकअप निकल रहा है कि नहीं निकल रहा। तो देखिए आप देख सकते हो। अब मैंने यहाँ पे 2 मिनट मसाज करने के बाद लिए कॉटन, तो मैं आपको भी दिखा रही हूँ साथ के साथ, और आंखें बंद करके, क्योंकि आपकी आंखों में नहीं जाना चाहिए। मेरी भी थोड़ा सा आंखों में चला गया था क्योंकि मैंने आंखें खोल ली थी, इसलिए आंखें बंद करके आपको स्प्रे करना है। तो देखिए इस तरीके से आप फिर कॉटन से लेके अपने पूरे चेहरे की गंदगी, आपका जो मेकअप है सारा इसके अंदर आ जाएगा। तो कॉटन के अंदर आ चुका, जो मेरी, मैंने लिपस्टिक लगा के रखी थी वो भी साफ़ हो गई, जो मैंने अपनी आंखों में मस्कारा लगा के रखा हुआ था वो भी मेरा साफ़ हो गया, जो भी आपका मेकअप है सारा साफ़ हो जाएगा। इस तरीके से साफ़ करने के बाद आपको अपने चेहरे को ऐसे ही नहीं छोड़ना है। इसके बाद आपको क्या करना है, अगर आप चाहते हो अपने मेकअप को, सॉरी अपने फेस को फेस वॉश से धोना चाहते हो तो आप धो सकते हो, या फिर सादा पानी से अपने चेहरे को धो सकते हो। तो देखिए मैंने यहाँ पे सादे पानी से अपने चेहरे को साफ़ कर लिया। चेहरा साफ़ करने के बाद इसके बाद आपका जो लास्ट स्टेप है वो आपको ज़रूर फॉलो करना है, क्योंकि आपके काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स भी आते हैं और मुझे करोगे भी आप कमेंट्स कि मैम इसे करने के बाद क्या मैं कोई दूसरा पैक लगा सकती हूँ, मैम क्या मैं अपनी night cream लगा सकती हूँ, कि मैम अब मैं aloevera jail लगा सकती हूँ। तो मैं आपको क्लियर कर देती हूँ। इसे करने के बाद नाइट में जैसे कि मेकअप आपने अपना साफ़ किया, अगर आप कोई भी मतलब जो आपकी स्किन को सूट करती है night cream लगा के सोते हो तो आप अपनी night cream लगा सकते हो। अगर आप aloevera jail लगा के सोते हो तो आप aloevera jail लगा के सो सकते हो। अगर आप कोई भी क्रीम कुछ भी अपने चेहरे पे लगा के सोना चाहते हो तो आप वो लगा सकते हो। ऐसा नहीं है कि इससे मेकअप साफ़ करने के बाद आपको अपने चेहरे पे कुछ भी नहीं लगाना है। तो गाइज़ इस वीडियो के लिए आ, क्या कहते हैं, लाइक ज़रूर करके जाना, क्योंकि आपकी मैंने इतनी बड़ी प्रॉब्लम का समाधान निकाला है और इसमें आपका ज़्यादा पैसा भी खर्च नहीं होगा। एक बार आप बना के रख लीजिए, 15 से 20 दिन के लिए फ्रिज में रख दीजिए, बहुत ही अच्छा काम करता है।
तो दोस्तों मैंने आपको इसे बनाने का तरीका बता दिया, आपको मैंने इसे लगाने का तरीका बता दिया कि आपको इसे किस तरीके से अपना जो मेकअप है उसे साफ़ करना है, तो सबसे अच्छी बात इसकी ये है कि ये एकदम नेचुरल है और इसे लगाने से आपकी स्किन पर कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा। इसे आप तभी बनाएं जब आपको ये पता हो कि ये सारी चीज़ें जो भी मैंने इसमें डाला है ये सब कुछ आपकी स्किन को सूट करता है कि नहीं करता। अगर ये सब कुछ आपकी स्किन को सूट करता है तब तो आप इसे अपने फेस पे अप्लाई करें, नहीं करता तो आप इसे छोड़ दीजिए। तो आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रही। तो इसी बात पे फटाफट से सबसे पहले तो आप लोग लाइक चेक कर लीजिए कि आपने मेरी वीडियो को लाइक किया है कि नहीं किया। अभी तक आप लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक पे फॉलो नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए। दोनों जगह मेरी आईडी है natural Pooja. तो ऐसे ही प्यारी सी वीडियो के साथ आप लोगों से बहुत ही जल्दी से मुलाकात होगी। Bye bye.